मैं हूं विकास प्रजापति। दोस्तों, आज मैं 15 अगस्त पर एक भाषण देने वाला हूं। अगर आप भी भाषण देना चाहते हैं या भाषण देने के लिए सोच रहे हैं तो हमारे भाषण को अंत तक जरूर देखें। चलिए अपने भाषण को स्टार्ट करते हैं। यहाँ मौजूद अतिथिगण, अध्यापकगण व मेरे प्रिय सहपाठियों, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर मुझे आप सबके सामने बोलने का अवसर मिला, इसके लिए मैं खुद को सम्मानित महसूस कर रहा हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 का दिन भारत के इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में दर्ज है, क्योंकि इसी दिन हमें पूर्ण रूप से स्वतंत्रता मिली थी। हमारे देश की बागडोर सदियों बाद विदेशियों से छूटकर हमारे अपने हाथों में आई थी, लेकिन हमने आज़ादी का दिन ऐसे ही नहीं देखा। यह हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के संघर्ष, साहस और बलिदान का परिणाम था। इसीलिए उस संघर्ष, साहस और बलिदान को याद करने और महान स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि देने के लिए हम सब प्रत्येक वर्ष 15 अगस्त के शुभ अवसर पर एकत्रित होते हैं और अपनी आज़ादी का जश्न मनाते हैं। इसी आज़ादी के लिए हमें अपने उन सूरवीरों को कभी नहीं भूलना चाहिए जिन्होंने भारत माता की रक्षा के लिए अपने प्राण तक न्यौछावर कर दिए। हम आज के दिन इस शुभ अवसर पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, शहीद भगत सिंह, महान स्वतंत्रता सेनानी मंगल पांडे, चंद्रशेखर आजाद और अनेकों सूरवीरों को श्रद्धांजलि देते हैं जिन्होंने देश की आज़ादी को अपने रक्त और प्राणों से, से सींचा है। 15 अगस्त का दिन भारत के ब्रिटिश राज से मुक्ति का ही नहीं बल्कि यह हम सब भारतीयों की एकता का भी प्रतीक है। यह हमें स्मरण दिलाता है कि यदि हम सब एक हो जाएं तो दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत भी हमारे सामने नतमस्तक हो जाएगी। आज हमारे देश के प्रधानमंत्री लाल किले पर तिरंगा फहरा रहे हैं। यह फल अपने आप में गौरवान्वित करने वाला है। इसी लहराते तिरंगे की छाया में हमारा देश विकास की ओर अग्रसर रहे, इसके लिए हमें हर संभव प्रयास करना चाहिए। हमारा प्यारा देश भारत प्रत्येक वर्ष विकास की नए कदम पार कर लेता है। हमारा यह कर्तव्य है कि विकास की इस रफ्तार को तेज करने में हम निरंतर सहयोग करें। बीते दशकों में हमने अपने देश की विविधता, अखंडता, एकता, संस्कृति और संप्रभुता को बरकरार रखते हुए प्रत्येक क्षेत्र में उन्नति को प्राप्त किया है। चाहे वो कृषि हो, उद्योग जगत हो, प्रौद्योगिकी हो या अंतरिक्ष की नई उड़ान, प्रत्येक क्षेत्र में हम वैश्विक शक्ति बनकर उभर रहे हैं।
आज हमारी पहुंच चंद्रमा को पार करते हुए मंगल ग्रह तक है और जल्द ही हम इनकी सतहों को भी छूकर नया कीर्तिमान स्थापित करेंगे। हमारी सेना के जवान दिन रात सीमा पर तैनात हैं, इसीलिए हम रातों को चैन से सो पाते हैं। हमारा पेट भरने वाले किसानों, हमारी रक्षा करने वाले जवानों के लिए जय जवान जय किसान का नारा दोहरा कर हमें अपना सम्मान प्रकट करना चाहिए। आप सबने इस भव्य दिवस पर मेरे विचार सुने और मुझे बोलने का अवसर दिया, इसके लिए मैं आप सबको दिल से धन्यवाद देते हुए अपना भाषण समाप्त करता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।